हलो एवरिवन, वेलकम टू स्टार आईक्यू, स्टार आईक्यू के वीडियो प्लाटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, 3 मई 2022 के हर्याना करंट अफेर इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, आईए स्टार्ट करते हैं, आज का वीडियो, अगर आपने स् जवाब दिया था, कुछ बच्चोने तो डिटेल में भी लिखा है, कॉलकता किस नदी के किनारे पढ़ता है, कॉलकता हुगली नदी के किनारे पढ़ता है, मैं आप से हर बार कहता हूँझी, जो सवाल मैं आप से पूछूँ उसका जितना ज़ादा आपको विस्तार पता है उतना बताईएगा इसे आप लोगों को भी क्या होगा कि आप भी प्रिपेशन में बहुत ज़ादा हेल्प मिलेगी और पढ़ने वाला मेरे जैसा भी कमेंट अगर पढ़ता है तो भी मुझे भी कुछ सिखने को मिलेगा तो जरूर आप लोग ये डिटेल जरूर लिखा करें सर्च करकर के इधर उदर से आप लोग थोड़ी मेहनत किया करें आज का पहला सवाल है कि हर्याना के किसे जिले की बेटी सम्मी खेल कोटे से जो है वो कोर आफ मिल्टरी पुलिस सिपाई मे भरती होने वाली देश की पहली महिला बनी है तो खेल कोटे से जो है ना सेन्य सिपाई बरती में सामिल होने वाली देश की पहली महिला बनी है ये हिसार जिले की है option number A बिल्कुल ठीक रहेगा हिसार की सम्मी सीधी सेन्य बरती में बरती होने वाली देश की पहली महिला है य अभी तक कोई भी ऐसे सेटप नहीं हुआ है इस जगह पर, टीक है ना, गाउं डाटा की है ये रहने वाली, ठीक है न, इन्होंने मैदान में रिले जो दोड है न, उसके अंदर इन्होंने काफी काम किया, 400 मिटर की रिले रेस की ये खियदारी है एकशली, ठीक है न, और 2022 को सम्मी को लेके core of military पुलिस जो ना जोईने इन्होंने कर ली है वे देश की पहली महिला ऐसी बन गई है जोनोंने खेल कोटे से core of military यानि की जो आपकी सेने भरती है इसमें सामिल हुई है ये तो काफी important है ज़रूर याद कर ले ना आप लोग यहां पर ठीक ना और इससे जो है ना हिसार जिले की अगर आप बात करते हो तो हिसार को आप steel city कहते हो ठीक ना और हिसार को ही एक stainless steel जो है ना इसी को थोड़े टाइम पहले ही 39 करोड रुपे की बिजली बचाने के लिए best industry का भी award मिला था तो ये बात आपको याद रहनी चीए अगला सवाल हमारा रहेगा कि हर्याना सहरी विकास प्राहदी करण दवारा इस वर्स कितने एकड़ भूमी पर नई प्रियोजनाएं विक्सित की जाएगी तो इस साल तीन हजार एकड़ भूमी पर नई प्रियोजनाएं विक्सित की जाएगी option number C बिल्कुल ठीक रहेगा हर्याना सहरी विकास प्राहदी करण ने इस साल तकरिबन तीन हजार एकड़ भूमी विक्सित करने की गोशना की है इसे 11,000 करोड रुपे की कमाई होगी भूमी पर लगभग जो है न वो 2,223 करोड पॉइंट 0 करोड रुपे की लागत से प्रियोजनाएं त्यार की जाएगी मोटा मोटा आप 2223 करोड याद कर लीजेगा इनके पर प्रियोजनाएं होगी जिनसे ही सरकार को कमाई होने वाली है और अगला सवाल है कि हर्याना के किस जिले में इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर बनाया जाएगा ये सवाल जुरूरी है याद करना आप लोग इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर बनाया जाएगा हर्याना के फ्रिदाबाद के अंदर option number C बिल्कुल ठीक रहेगा पंचकुला की राजिव कालोनी इंद्रा कालोनी वे खंडक मांगोली सलम छेतर में रहने वाले लोगों के लिए sector 20 वर 28 में रिहाईसी आवास और STP के निर्मान के अलावा फ्रिदाबाद के sector 78 में international convention center बनाने की गोश्टना हर्याना के मुख्य मंत्री जीने की है अभी recently सेविल सच्चवाल्य की प्रादी करने की 123 में बैठक हुई थी उस 123 में बैठक के अंदर जो हना ये जानकारी दी गई है मैं आपको बता देता हूँ हर्याना का फ्रिदाबाद जिला वो जिला है जिसमें सबसे ज़्यादा गरीब लोग रहते हैं याद रखना आप लोग ठीक है अती गरीब केटेगरी जिनकी सालाना इंकम 25,000 से भी कम है हर्याना सरकार ने कब तक राज्य के आठ घजार तलाबों के जिरनोधार का लक्षे रखा है तो हर्याना गौवर्मिट ने आने वाले 15 अगस्त तक जो है ना 8,000 तलाबों का जिरनोधार का लक्षे रखा है अमरित सरोवर इस योजना का नाम है योजना के तलाबों की खुदाई रिटर्निंग वाल, सुन्देर्यकर्ण इन सभी पे काम होगा 15 अगस्त 2022 तक हर्याना के 8000 तलाबों को जरिनोधार किया जाएगा 1600 तलाबों पे जो है ना काम अभी के लिए स्टार्ट भी कर दिया गया है इस योजना का नाम जरूर याद रखना अमरित सरोवर योजना हर्याना सरकार सफाई करमचारियों के आश्रितों को विदेश में अध्यन करने के लिए कितना रिन उपलब्द करवा रही है मा लेते हैं कोई सफाई करमचारी है उसके बच्चे हैं वो विदेश में पढ़ना चाहते हैं तो उनको जो है लॉन दिया जा रहा है हर्याना गवर्मेंट के तरफ से 20 लाक रुपे तक का आप्शन नमबर B ठीक है भारत में अध्यन के लिए 10 लाक और विदेश में पढ़ने के लिए 20 लाक रुपे सफाई करमचारी के आसरितों को असान सिक्षा रिन अपलब्द करवा रही है हर्याना गवर्मेंट इसके लिए तो स्पेसली ये पॉइंट आपको जुरूर याद रखना है हर्याना सरकार के दवारा ऑनलाइन सिक्षा के महतव को दृष्टिगत रखते हुए किस योजना को लागू किया गया है हर्याना गवर्मेंट के दवारा ऑनलाइन सिक्षा की बहुत ज़दा वैल्यू की है value actually है भी क्योंकि TV पे सबसे पहले education online देने वाला COVID में हर्याना राज्य ही था और इस योजना का नाम है E. अधीगम योजना option number A बिल्कुल ठीक रहेगा और online सिक्षा को महतव तो इतना आप देखी लीजिएगा कि जो कि 5 लाख विद्यारतियों को tablet दिया जा रहा है दो जी भी free data दिया जाएगा ठीक है ना और इसके अलावा जो personalized adaptive learning platform अपलब्द करवाये जाएगा ये क्या होता है सर परस्नलाइज adaptive learning platform इसका मतलब यू होता है कि उसके अंदर already सारा का सारा जो है ना आपका material फीड किया जाएगा जो without internet ही चलेगा basically और इसके अलावा खुद self तरीके जैसे मान लेते मैं एक example देता हूँ कि biology की कोई class होगी 11th का बच्चा है और उसको biology subject उसने choose कर रखा है तो उसकी लिए क्या है कि class 1, class 2, class 3 ऐसे करके series wise और class 1 उसके साथ उसी के notes, class 2 उसी के notes, class 3 उसी के notes ऐसे इस type से जो परस्नलाइज adaptive learning डाल रखे ताकि बच्चा खुद भी बढ़ ले बिना किसी teacher के भी तो इस परकार की चीजे जो है ना वो actually teacher तो कहर हो गई जिसने video record किये लेकिन फिलहाल जिसको class को चलाते time में कोई दिक्कत ना हो तो ये यी अधीगम योजना है जरूर याद रखना सरकारी स्कूल के बच्चों का मनोबल तो इससे अफकोर्स बढ़ेगा ही बढ़ेगा ठीक है ना पांच माई 2022 को सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले विधारतियों को टैबलेट दिये जाएगा इस योजना का सुभारम किया जाएगा और रोतर के महरसी दयानंद विस्तर विधाले के टैगोर ओडिटेरियों में टैबलेट बित्रन समारो जो है ना वो आज़ुद किया जाएगा आने वाले पांच माई को हर्याना के किस वैक्ती ने दिल्ली में हुए खेलो मास्टर गेम्स में सो मिटर की दोड में गौर्ड मैडल हासिल किया है तो इनका नाम है मास्टर साहब सिंग आप्शन नमर सी जो है इस सवाल का बिल्कुल ठीक है बहादरुगड के के गाउं चारा के निवासी है ये ठीक है ना बहादरुगड का गाउं है जिनका नाम है चारा और चारा के रहने वाले हैं चोदा गाउं के परधान मास्टर साहब सिंग ने दिल्ली में जो खेलो मास्टर गेम्स हुए थे मास्टर सहाब सिंग की उपलबदी पर Facebook आदी इंटरनेट माद्दों पर सारजनिक पोस्ट करके उन्हें बधाई भी दी है, ठीक है ना, तो इन्होंने अच्छली मास्टर सहाब ने अब तक जो है ना अपनी जिन्दगी में 20 मैडल जीते हैं, पर सारे गोल्ड नहीं है, अब पर सारे गोल्ड जीता है इन्होंने, दिल्ली के त्यागराद स्टेडियम में आजीत हुए थे, मास्टर गेम्स, उन्हों में 100 मिटर की दोड में जो ना, इन्होंने गोल्ड हासिल किया, सो काफी इंटरस्टिंग और बहुत बहुत वैल्यूबल बात है यह वाली, ठीक है मास्टर सहाब सिंग ने इस उमर में यह कारनमा कर दिखाया भीया, चलो जी, इसे के साथ यह लेक्चर समाथ होता है, आपके लिए सवाल होगा कि नीचे दिये गए वी कल्प का अवलोकन कीजिएगा, नील अफीम का पास, इन में से किस फसल को उगाने के लिए अंग्रेज